नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने ही यूट्यूब चैनल Karamveer में। वर्धमान महावीर खुला विश्वविद्यालय Kota द्वारा जब भी रिज़ल्ट आता है तो बहुत सारी समस्याएँ, दिक्कतें, कुछ परेशानियाँ आती है। तो रिज़ल्ट को लेकर भी कुछ चीज़ें उसमें ऐसी होती है जो समझ में नहीं आती है, तो उस उसे लेकर मैं पूरा एक वीडियो बना रहा हूँ। हो सकता है ये वीडियो थोड़ा लंबा हो जाए, लेकिन सारी समस्याओं का एक साथ एक ही वीडियो में आपको समाधान कर दूँगा। तो आप वीडियो को आप तलीन होकर देखें और उसमें जो भी चीज़ चाहिए आप भी समझें और आपके दोस्तों को भी समझें, आपके काम आने वाली चीज़ें। तो मैं आपको कुछ मार्कशीट वगैरह वो आपको दिखा देता हूँ। ये डिप्लोमा कोर्स की मार्कशीट है और ये विषय के कोड है ये, और ये आपके अंक है, ये एस सी है, NC है, एक ये है, एक और दूसरी मार्कशीट मैं आपको बता देता हूँ। ये भी डिप्लोमा की कोर्स ही, कोर्स जो डी एल एस की मार्कशीट है, इसमें आप नीचे देखें एक आर एल लिखा हुआ है, अंक भी दे रखे हैं और आर एल भी लिखा हुआ है। एक और मार्कशीट मैं आपको दिखाता हूँ। ये बी एल एस कोर्स की मार्कशीट है और इसमें देखो कहीं पर असाइनमेंट में जीरो नंबर है और थ्योरी में भी कहीं जीरो नंबर है और ज़्यादातर असाइनमेंट में इसके इनकी जीरो नंबर है और रिजल्ट में आर एल लिखा हुआ है। ये भी डी एल एस की मार्कशीट है इस, और इसमें ये रिवोल्यूशन रिजल्ट का जो अंक अपडेट है वो भी बताया गया है और नीचे या NC भी दिखा हुआ है। रिवोल्यूशन रिजल्ट के बाद ये नंबर भी कम पड़ रहे हैं। तो आपने मार्कशीट देखी, उसमें जो NC था उसका अर्थ होता है नॉट क्लियर्ड या नॉट क्लियर, यानी कि पास नहीं, आप पास नहीं है, कहने का मतलब ये हुआ। और दूसरा जो ए बी किसी के लिखा हुआ होगा उसके, उसका मतलब एबसेंट, यानी कि आप एग्जाम में उपस्थित नहीं थे। आर डब्ल्यू का अर्थ होता है रिजल्ट अवेटेड और आर एल का मतलब रिजल्ट लेटर। अब आर अवेटेड का मतलब आने वाला है और रिजल्ट लेटर का मतलब बाद में आएगा, ठीक। अब ऊपर वाली समस्याएँ तो समझ में आ जाएगी ले, लेकिन ये जो दो समस्या हैं ये टेक, टेक्निकली समस्या है, यानी तकनीकी रूप से है, ठीक। अब उनका समाधान कैसे करना है वो, वो थोड़ा बाद में बताऊँगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि हम पासिंग मार्क्स कितना है। तो वी ओ में पास होने के लिए थर्टी सिक्स नंबर आपको लाने हैं, यानी छत्तीस नंबर लाने हैं आपको सौ में से। अब कुछ ऐसे कोर्सेज है जैसे डिप्लोमा है, उनमें असाइनमेंट नहीं है, इनमें असाइनमेंट नहीं है तो आपको इसमें सीधे छत्तीस अंक लाने हैं। और कुछ ऐसे बैचलर डिग्री के है, बीए है, बीए बीएससी है और बीकॉम है, बीलिस है, इनमें क्या होते हैं, असाइनमेंट होते हैं। इसमें क्या होता है, असाइनमेंट होते हैं, तो उसमें आपको असाइनमेंट और जो पेपर दोनों में आपको पास होना ज़रूरी है। और जो असाइनमेंट होते हैं उन दोनों में आपको छत्तीस परसेंट अलग अलग लाना ज़रूरी है। अब जो जो थ्योरी पेपर है, अभी किसी के सत्तर नंबर का जैसे पेपर होता है तो उनके जो असाइनमेंट है वो तीस नंबर के होते हैं, और या किसी के जो थ्योरी है वो अस्सी नंबर की होती है तो उनके जो असाइनमेंट है वो बीस नंबर का का होता है। यानी कि कुल मिला के पूरा जो पेपर है वो सौ नंबर का होता है। यदि आपके जो थ्योरी है वो सत्तर नंबर की है, असाइनमेंट तीस नंबर, तो ये भी सौ हो गए, और थ्योरी अस्सी की है तो असाइनमेंट बीस, ये भी सौ हो गए। अब आपको सत्तर में से पास होने के लिए आपको लगभग पच्चीस पॉइंट समथिंग, मैंने पच्चीस वाला पास है तो आ, आप पच्चीस वाला पास है, और अस्सी में, में से आप अस्सी में से उनतीस अंक वाला पास है और बाकी जो बचे हुए उनतीस लगभग सात आठ नंबर आपको असाइनमेंट लाने हैं तो आप पास हो जाएंगे। तो कहने का मतलब सत्तर का पेपर है तो छब्बीस नंबर आप लाते हैं तो आप आराम से पास है। और जो अस्सी का यदि आपके पेपर है तो उस पेपर में लगभग उनतीस तीस नंबर तो आप बिल्कुल आराम से पास हो जाते हैं। बाकी असाइनमेंट पर सभी को फुल नंबर मिलते हैं, तीस अंक में से बीस पच्चीस नंबर मिल जाते हैं और, और लगभग जिसके बीस नंबर का असाइनमेंट उनको पंद्रह नंबर, पंद्रह सोलह नंबर आराम से मिल जाते हैं। ये तो हो गई पासिंग वाली बात। अब वापस हम इधर चलते हैं कि ये जो समस्या आती है इनका समाधान कैसे करना है। सबसे पहले जो NC की समस्या का समाधान करेंगे, समाधान मैं आपको बताऊंगा NC का समाधान क्या करना है। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि यदि आपके पेपर में NC है, NC दो होता है, एक तो आपके NC का मतलब नो नोट क्लियर होता है, तो आपको यहाँ दो फॉर्म भरने पड़ते हैं। एक होता है रिवोल्यूशन और दूसरा होता है डिफॉल्टर।
दो फॉर्म आपको भरने हैं। अब रिवोल्यूशन में क्या होगा कि पुनर्मूल्यांकन होगा, अंक दोबारा गिने जाएँगे, उसमें नंबर बढ़ भी सकते हैं और घट भी सकते हैं, दोनों स्थिति है, लेकिन ज़्यादातर संभावना बढ़ने की ही है। तो और लेकिन ये ध्यान रखना कि रिवोल्यूशन में नंबर बढ़े ये कोई ज़रूरी नहीं है। और दूसरा है डिफ़ॉल्ट एग्जाम, यानी कि यदि पा, आप पास नहीं हो पाए किसी पेपर में, तो जैसे कि पिछली अंक अंक तालिका आपने देखा तो डिफ़ॉल्ट फॉर्म भर के अगली परीक्षा में आप बैठ सकते हैं। तो डिफ़ॉल्ट फॉर्म आपको भरना है। जिनकी NC आया है वो रिवोल्यूशन फॉर्म और डिफ़ॉल्टर फॉर्म दोनों ही भरना चाहिए, ठीक। अब रिवोल्यूशन फॉर्म का मतलब अंक बढ़ाना होता है। तो कई बार क्या होता है, आप पास हो फिर भी आप रिवोल्यूशन फॉर्म भरते, आप चाहते हैं कि मेरे कुछ और नंबर बढ़े, तो आप रिवोल्यूशन फॉर्म उसमें लगा सकते हैं। अब इसमें एक और दिक्कत आती है कि कई विद्यार्थी जो रिवोल्यूशन फॉर्म भी भरता है और डिफ़ॉल्टर फॉर्म भी भर देता है, और यदि रिवोल्यूशन में पास हो जाता है तो उसको डिफ़ॉल्टर एग्जाम देने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो रिवोल्यूशन रिजल्ट में पास हो गया है। तो उस कंडीशन में उसको क्या करना है, जैसे ही उसका रिजल्ट आता है तो उसको स्क्रीनशॉट लेके रखना है। और दूसरा क्या करना है, रिवोल्यूशन रिजल्ट जो लिस्ट होती है वो मैं ये क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि क्या होता है कि आपने रिवोल्यूशन फॉर्म भी भर दिया और आपने डिफ़ॉल्टर फॉर्म भी भर दिया, दोनों ही आपने फॉर्म भर दिए। अब आपने डिफ़ॉल्टर फॉर्म भरा, इसका मतलब आप एग्जाम में बैठेंगे, आपका एडमिट कार्ड भी आएगा और आप एग्जाम नहीं देंगे। एग्जाम क्यों नहीं देंगे? क्योंकि आप रिवोल्यूशन रिजल्ट में पास हो गए और रिवोल्यूशन रिजल्ट में पास होने के बाद आपको डिफ़ॉल्टर एग्जाम देने की ज़रूरत नहीं होती है। और उसी कारण आप एग्जाम भी नहीं दोगे तो जब ये डिफ़ॉल्ट परीक्षा जो भी होगी उसका रिजल्ट अपडेट होगा कि जो रिजल्ट में एबसेंट बताएगा। एबसेंट इसलिए बताएगा कि आपने डिफ़ॉल्ट फॉर्म भरा था, आपका प्रवेश पत्र जारी हो गया और आप बैठे नहीं, ठीक। अब आपके पास उस समय क्या होना चाहिए, एबसेंट जब अपडेट होगा आपके पास ये इन दोनों में से कोई चीज़ होनी चाहिए, यानी कि रिवोल्यूशन रिजल्ट लिस्ट आता है उसका स्क्रीनशॉट विथ स्कॉलर नंबर, जो स्कॉलर नंबर सहित आपके स्टूडेंट वन में जाके एग्जाम जो विवरण है या जो परीक्षा विवरण है या एग्जाम डिटेल में जो वो निकलता है, जो रिजल्ट शीट, उसमें जो मैंने स्क्रीनशॉट बताया उसमें आफ्टर रिवोल्यूशन रिजल्ट लिखा होता है, उसका स्क्रीनशॉट होना चाहिए, या वो जो लिस्ट आती है रिवोल्यूशन रिजल्ट लिस्ट, वो दोनों हुई। उसको क्या करना है कि आप e exam at V M O U dot A C dot इन पर मेल कर देना है। मेल करना है कि आपको ये बताना है कि मैं, मैंने एग्ज़ाम परीक्षा ये दी थी इस सत्र की और उसकी रिजल्ट जो रिवोल्यूशन रिजल्ट में मैं मतलब मैंने रिवोल्यूशन फॉर्म भी भरा था और डिफ़ॉल्टर फॉर्म भी भरा था और मैं रिवोल्यूशन रिजल्ट में पास हो चुका था। और जैसा कि यूनिवर्सिटी का नियम है, जो रिवोल्यूशन रिजल्ट में पास नहीं होता है वो सॉरी पास हो जाता है तो वो डिफ़ॉल्ट परीक्षा नहीं देगा। तो उस कारण मैंने डिफ़ॉल्ट परीक्षा नहीं दी क्योंकि मैं रिवोल्यूशन रिजल्ट में पास हो गया था। ये इसका ये स्क्रीनशॉट संलग्न है या रिवोल्यूशन रिजल्ट संलग्न है, आप मेरा रिजल्ट अपडेट करने की का श्रम करावें। और दूसरा क्या होता है, कई बार मार्कशीट भी स्टूडेंट के घर पे आ जाती है, तो आपको मार्कशीट का जो जो अंक तालिका है मार्कशीट, तो उसका जो फ़ोटो लेके वो भी आप अपडेट कर सकते हो। तो वर्तमान में ये कई लोगों की समस्या है तो ये आ रही है, तो ये आपको करना है। तो रिवोल्यूशन रिजल्ट जब भी आता है आपको स्क्रीनशॉट लेकर लेके रखना है। ये तो NC को लेकर रह गई समस्या। दूसरी जो समस्या आती है ये आपके आर डब्ल्यू और ये, अच्छा एक और चीज़ यहाँ रह रही है, ये एबसेंट वाली, एबसेंट वाली। कई बार क्या होता है कि तकनीकी कारणों की वजह से आप एग्जाम देते हो फिर भी आपको एबसेंट बता देता है, कई बार ऐसा भी होता है, कई बार टेक्निकली कारण। तो आपको क्या करना है कि अटेंडेंस शीट लानी है, यानी कि आप जहाँ पर एग्जाम हुआ था एग्जाम सेंटर से एग्जाम सेंटर जाकर अटेंडेंस शीट लानी है और उस, उस अटेंडेंस शीट को जो exam at V M O U dot A C पर मेल कर देना है कि मैंने ये एग्ज़ाम दिया था, मेरी अटेंडेंस शीट संलग्न है, आप मेरा जो रिजल्ट है वो अपडेट करने की कृपा करें या शर्म करावें। तो आपको एबसेंट मतलब आपने एग्जाम दिया फिर भी आपको एबसेंट बता रहा है, तो आपको ये काम करना है। चलिए अगले की बढ़ते हैं, R W, R, R W और आ आर एल। अब ये टेक, टेक्निकली कारणों से कोई होती है तो वो आपको भी इसी, इसी मेल आईडी पर आपको मेल करना है। तो आपको जैसे भी रिजल्ट आता है उसका स्क्रीनशॉट लेके रखना है, रिवोल्यूशन रिजल्ट हो या कोई भी हो, आपका एडमिट कार्ड आता तो भी आपको स्क्रीनशॉट लेके रखना पूरा। तो कई बार क्या टेक्निकली कारणों से आजकल आपको पता ही है समस्या आती रहती है, तो ये आपकी स्क्रीनशॉट है वगैरह ये ही आपका समाधान कराएगी। तो उसी को आप एग्जाम एट वी एम ओ संलग्न करके आपको मेल करना है तो आपका समाधान हो जाएगा। तो बहुत सारे विद्यार्थियों को ये रिजल्ट के बाद समस्या आती रहती है और उसके बाद फिर भी यदि आपको कोई दिक्कत आ रही हो या, या कई बार जैसे इसकी लैंग्वेज लिखने में भी आपको कई बार दिक्कत आ रही है तो आप मुझे मैसेज कर देना, मैं लैंग्वेज आपको लिख के टेक्स्ट भेज दूँगा, आप उसको कॉपी करके मेल कर सकते हैं।
आगे।
तो ये रिजल्ट को लेकर बहुत सारी दिक्कतें थी। और ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन दबा के नोटिफिकेशन ऑल पर क्लिक कर दें, जिससे मैं इस तरह का महत्वपूर्ण वीडियो बनाऊंगा उसका नोटिस आपको मिल जाएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।